असलाम अलेकूम 10 ख्लास कैसे बेटा वो उमीद सब खेयर से होंगे तो लास्टीम बेटे हमने चैप्टर नमबर तुरी कंडिशन लोजिक में देखा था नैस्टी सेलेक्शन स्ट्रक्चर के जिसमें क्या होता था कोई भी कंडिशनल लोजिक सेकिन कंडिशनल लोजिक के कोड आजाएगा इफ कंडिशन टू इस्टू और उसके पार उसके एक एसोडिट कोड अटेच होता था जो के एकजीट होता था अगर इफ कंडिशन 2 इस ड्रू हुती थी अदरवाइस फ़ला एसोसेड कोड एक्जीक्यूट होता था तो आड़ बेटे हमने यूजीज स्ट्ट्ट्टर रीड करना है और पर बेट हमारे पाथ 65 प्रोग्रामी टीए 3.4 अनोडर इस प्रोग्राम इस एंपोर्टेंट बट इस प्रोग्राम के बाद बेटे हमें तक्रीबन आईडिय हो जाएगा कि कैसे हम nested selection structure use कर सकते हैं कोई भी अगर हमने real life का कोई program या कोई example या कोई problem हमने हल करनी है थूँ आप c lmv program तो हम इस program को देखने के बाद इस काबिल हो जाएंगे कि कैसे हम एक software program design करके अपनी real life या world problem को sort out कर सकते हैं तो अब बेटे ही हाँ पर programming time 3.4 है मारे पास uses of nested selection structure में और problem यह है कि हमने एक bill calculate करने का formula हमें यहाँ पर गिवन है और हमने एक software बनाना है एक c lmv का program लिखना है जिसमें bill calculate किया जाए अब bill calculate करने के लिए बेटे यहाँ पर formula हमें already given है an electricity bill billing company calculates the electricity bill according to the following formula bill amount is equal to number of units consumed multiply by unit price के जिस customer ने या जिस user ने जितने भी units consumed की हैं उनको हमने unit price के साथ multiply कर देना है तो वह उसका bill amount बन जाएगी लेकिन यहाँ पर हमारे पास दो table provide किये गें के हमारे पास basically दो तरह के user होते हैं two type के user होते हैं एक होता हमारे पास home user और एक होता है हमारे पास commercial user अब commercial user और home user दोनों के लिए जो unit price होती है वो different होती है normally real life के अंदर भी हमारे जो घरों के भी लाते हैं ये commercial भी लाते हैं उन पे unit price different होती है तो अब यहां पे जो home user हैं उनके लिए यहां पे units के लिए बता दिया गया कि अगर for example units less or equal to 200 होंगे तो उनके लिए 12 रुपिया sign करना है charge करना है और अगर units greater than 200 and less or equal to 400 होगा तो उनने 15 रुपीज के हिसाफ से bill charge करना है और अगर units greater than 400 up to maximum होगा तो उनने 20 रुपीज पर unit के हिसाफ से charge करना है तो यह table तो हमने use करना है जब हमारा user होगा home user लेकिन अगर commercial user होगा तो पिर हमारे पास यहां पे उसकी unit price different होगी मिसाल के तोर पे जैसे यहां पे लिखा हुआ units is less or equal to 200 तो देन उसे 15 रुपीज पर unit charge किया जाए और अगर units greater than 200 बट units less or equal to 400 होगा तो उसे 20 रुपीज पर unit charge किया जाएगा और अगर units greater than 400 up to maximum होगा तो बेड़े 24 रुपीज पर unit charge किया जाएगा अब यह problem के लिए हमें जो ना दोनों के उन्होंने condition बता दी कि अगर इन units के दिर्म्यार में होगा तो यह यह per unit price आपने charge करना है तो अब problem के है कि हमने एक program लिखना है जिसमें user से हमने input लेनी है number of units कि उसने कितने number of units consume की है और एक और हम input यहाँ पर यहाँ पूछेंगे कि वो user home user है या commercial user है तो देन हमारा program यसी language software इसकाबिल होगा कि वो बताएगा कि आपका अगर number of units यह है और अगर आप user home user है या commercial user है तो आपका इतना bill बनेगा तो मिसाल के तर बेटा यह ज़रा इसको start करते उसी तरह हमारे पास header file और main function होगा तो उसके बाद program बेटे body start हुई है और उसके बाद यहां पे हमने different variables declare करवा देने है पहले number बेटा हमारे पास variable यहां पे units और second number बेटा unit price और third हमारे पास bill यह bill हम जो है ना bill का formula calculate करते यूज करें तो इसलिए हमें यहां पे declare करवाना परेगा तो इसके हमने data type देखिए integer चुक्के units normally ऐसी देखते हैं कि सर्व या 15 होते हैं या 200 होते हैं या 400 होते हैं कभी हम नहीं सुनते कि units जो है मतलब कि 50.5 किसी ने consume कि हो तो इसलिए यहां पे हमें इनकी data type integer set करना पर रहेगी उसके बाद unit price भी हम already उपर टेबल में देख चुक्के कि यह 12 है 15 है यह 20 है यह 24 है तो यह भी क्या है integer है और चुक्के यह सारे data type input अगर integer होगी तो definitely output भी हमारी integer type की ही होगी और second line पे हमने यहां पे user type एक variable बनाया है of data type character अब character क्यों रखा है क्योंके अगर for example वो commercial user होगा तो उसे keyboard से c press करना होगा और अगर वो home user होगा तो उसे keyboard से h press करना होगा अब c और h दोनों character है एक बटन जो है keyboard का जो एक हमारे पास alphabet होता है वो character कहलाता है ठीक है तो यहां पे वो जब h enter करेगा या c enter करेगा तो चुक्के यह character type का होगा तो इसलिए हम यहां पे user type की जो variable है इसकी data type chart set करना परेगी ठीक है बटा तो उसके बाद print app function हमने use किया है और screen पे हमने messy display करवा दिया using print app function ताके user की असानी के लिए उसे समझ आ जाजए कि next उसनी क्या procedure या proceed करना है तो यहां पे बटने मैंसे लिखा कि please enter h for home user and c for commercial user कि अगर वो home user है तो वो h enter करे और अगर वो commercial user है तो वो c enter करे अब चुक्के हमने user से input get करनी है तो यहां पे हम scan function के थूर से scan करवा लेंगे next हमने एक और function यहां पे use की है print app के अंदर please enter the number of units consumed के unit जो user हमें वो यह भी बिताए कि उसने कितने number of units consumed की हैं चुक्के यह input data type है तो scan function के अंदर हमारा जो double quotation mask के अंदर format specifier आएगा यह बड़े percentage डी आएगा ठीक है कॉमे के बाद उसी तरह से end operator या ampersend units आजेगा variable का वो address या reference जिसके अंदर वो data आपने store करना है अब आ जाते हैं पे नमबर 66 के उपर हमारा असर प्रोग्राम का हिस्सा जो के इस टीज को हैंडल करेगा तो यहां पर बटा देखे हैं हमने if के अंदर condition लगाई हुए के units is less or equal to 200 के अगर units less or equal to 200 हैं तो अब हमने यह आप से चार्ज करना है ठीक है दोनों का condition सेम है कि अगर units less or equal to 200 लेकिन आगे जो उसको unit price चार्ज करनी है वो दोनों के different है कैसे कि अगर home user है तो इसे 12 रूपीस पर unit चार्ज करना होगा और commercial user होगा तो उसे 15 रूपीस पर unit चार्ज करना है तो next video हमने यहाँ पर इफ के अंदर एक और इफ लगाई है ठीक है यह बन गी हमारे पास nasty selection structure तो next हमारे पास इसके इफ के अंदर एक इफ लगी ही यह उसमें लिखा हुआ कि if user type equal equal edge अब चुके user type भी हमारी input character type की थी तो हम character को character के साथ comparison कर सकते हैं तो इस वज़ए से हमने यहाँ पे user type equal equal to जो एच लिखा हुआ है वो character लिखा हुआ है not single edge अगर हम उसे विदाउट पोस्ट आफिय सिंगल कॉमाज लिखेंगे तो वह एक हमारे पास input integer बन जाएगी तो जूके मैंने क्लास में आपको बताया था कि कभी एक integer को हम character से comparison नहीं कर सकते हैं तो यहाँ पे बड़े वह यह comparison कर रहा है कि अगर user type h है means के home user है तो unit price is equal to 12 के unit price जोना है वो memory में 12 सेट कर दी जाए अभी यहाँ पे just unit price ली जा रही है calculation हमारी last में जाकर होगी billing की लेकिन अगर बैटे यह condition falls हो जाती है means के home user h नहीं है means के home user नहीं है user type तो else if के अंदर दुबारा condition लगा के चेक किया जा रहा है के user type is equal equal c अब c भी यहाँ पे character है तो definitely user type की data type भी character है तो character को character से comparison किया जा रहा है और let us consider अगर वो home user है commercial user है sorry तो unit prices को 15 set कर दिया जाए यहाँ पर बैटे यह program का जो हिस्स है यह तब execute होगा जब units is less or equal to 200 की condition को true satisfied करेंगे अब let us consider हम assume कर लेते हैं कि units की जो value है वो 200 से less नहीं है तो यह condition क्या हो जाएगी falls जब यह condition falls होगी तो वो आ जाएगा else if के अंदर अब else if में हमारी double condition लगई है कि units is greater than 200 and operator units is less or equal to 400 कि अगर किसी consumer के या user के unit 200 से ज्यादा है और 400 से कम या बराबर है तो then हमने क्या करना है अब उपर टेबल में हम देख सकते हैं पर इनमर 65 पे के अगर unit 200 से अबाव हो और 400 से less or equal हो लेकिन अगर home user होगा तो उसे 15 रूपीस पर unit चार्ज करना है और अगर वो commercial user होगा तो उसे 20 रूपीस पर unit चार्ज करना है तो इस के लिए हम देख सकते है कि उसी तरह हमारे पास if और else if लगी होगी तो जहां पर उसने फिर again comparison किया user type equal equal as तो unit price उसको 15 assign कर दी जाए और अगर user type equal equal c means commercial user है तो उसको unit price 20 set कर दी जाए लेट अब हम यह एजूम करते हैं कि ना तो वो units 200 से less हैं ना वो units 200 और 400 के दरम्यान है वो इन दोनों conditions को false कर देत हैं तो यह बेटे आ जाएगा S के अंदर जो सबसे last में हमारे पास S लगा हुए अब definitely अगर किसी units consumer या user की units 400 से ज्यादा हैं तो उपर वाले टेबल पर 65 में हम देख सकते हैं कि अगर वो home user होगा तो से 20 रूपीस पर unit charge करना होगा और अगर वो commercial user है तो हम उसे 24 रूपीस पर unit charge करेंगे तो else के अंदर आके बेटे दुबारा यहां पर एक if और एक if लगी हुई है जहां पर हम दुबारा user type को comparison करेंगे home user के साथ और commercial user के साथ तो home user के साथ comparison करेंगे तो unit price उसके 15 assign कर देंगे और अगर वो commercial type का होगा means के user type equal equal c वाली condition true होगी तो यहां पर उसको unit price 24 assign कर दी जाए यह बेटा हमपे हमारी memory के अंदर unit price set हो चुकी है ठीक है अगर यह उसके unit 200 से less थे तो उपर वाली condition के कॉर्डिंग 12 रुपे अगर वो home user था और commercial user था तो उसे 15 रुपे assign कर दी हैं लेकिन अगर वो 200 से ज्यादा यह 400 से less था तो उसको unit price home user था तो 15 रुप रुपीज पर unit हमने उसको चार्ड कर देने हैं यह बटा है तो नहीं थोड़ी से mistake है और mistake यह है last वाले else के अंदर if user type equal equal as unit price यहाँ पर 15 नहीं बलके unit price यहाँ पर 20 आएगी ठीक है उपर वाले table के according अगर home user के units 400 से अबबाव हो तो उसे 20 रुपीज पर unit charge के जाएगा यह पर प्रॉबलम के अंदर जो condition दी गई उसमें भी unit table के अंदर देख सकते हैं तो काइनली इसको अपनी बुक्स के ओपर भी correct कर लीजिएगा अब यहाँ पर हमारी unit price जो है memory में set हो चुकी है last हमने यहाँ पर formula लगाना है चुक्के units हम user से already शुरू में ही get करवा चुके पे लास वाला function आप देख सकते हैं scan function के अंदर हमने units user से get किये थे और memory में store करवा लिए थे अब unit price भी बेटा हमारी memory में store हो चुकी है तो यहाँ पर bill is equal to units multiply by unit price के जितनी number of units हैं उनको unit price के साथ multiply करके bill calculate करके memory में वाले variable के अंदर store कर दिया जाए अब यहाँ पर bill हमारा हो ग message pass कि हमने your electricity bill is percent 80 double protection mask को close करेंगे comma और वो variable pass कर देंगे जिस variable में आपका वो data या result stored है तो यहाँ पर बटा हमने variable pass कर दिया bill और उसकी बार terminator और program आपका यहाँ पर terminate हो जाएगा तो आपने क्या करने है बेटे आपने यहाँ पर number of units user से get करने for example 150 और आपने उसको बताना ह है कि user type आप for example edge home है home user है तो फिर आपने वो bill calculate करके दिखाना है कि आपका कितना bill जो है इस program के recording शो होगा एक बार और फिर आपने इस program को execute करने है तो आपने यह दुबारा 150 लेने लेकिन आपने इस बार user type commercial enter करनी है तो फिर देखेगा आपका जो इस बार bill बनेगा वो पह यह मैंने आपको a lot of time class में भी बता चुका हूँ कि अगर इफ के बाद associated code में अगर एक line होगी तो उसको आपने braces या block के अंदर enclose करना होगा और अगर multiple होगी तो आप उसे close नहीं कर सकते लेकिन अगर multiple होगी तो फिर आप उन्हें क्या करेंगे braces या block के अंदर close करेंगे त तो यह मैं आपको hint दे देता हूँ पीछे हमने कोई एक program ऐसा किया था इसी book के अंदर के जहां पर percentage अगर greater than 80 थी तो हमने उसको a grade assign किया था अगर greater than 70 थी थी तो b grade assign किया था तो सेम प्रोग्राम बेट है जबस यहां पर हमने आउटपुट जरा और शो करनी मिसाल के तोर कि वह कहता है कि अगर 80% या उससे अबाव है तो उसको bsc में enroll करवाने मीज के उसको admission मिल जाएगा ठीक है और इसी तरह अगर 70 से अबाव होगी तो उसको bcscs में enroll करवाने और अगर greater than 60% होगी तो उसको bsit program के अंदर enroll करवाने तो बिटा this is your assignment homework यह आप करके लिए कराएं नेक्स मिलते इंशाला तब तक लिए अपना क्या रखेगा अलाफीज